जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद जमाल। आज हम बात करने वाले हैं मुखिया का जो रजिस्ट्रेशन हुआ था पीएम विश्वकर्मा में, उसकी लॉगिन को कैसे चेक करें। और लॉगिन में जो भी पंचायत के आदमी ऑनलाइन किए हैं वो सारा जाके लॉगिन में आपको मिल जाएंगे। तो आप डीएम से भी प्रेशर आता होगा कि यहाँ से वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई कैसे करेंगे आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। बहुत ही आसान से, बहुत ही सिंपल से आपको ये करने को हो जाएगा। आप बस वीडियो को एक बार देख लीजिएगा तो फिर से कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं भी एक C S C V L E हूँ, हम भी हाल फिलहाल ही वेरीफाई किए हैं। तो बेहतर होगा फ्रेंड इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। सी एस सी के रिलेटेड कोई भी वीडियो मिलेगा तो सबसे पहले आपको इसी चैनल में मिलेगा। अगर आपको कोई भी समस्या हो कोई भी चीज़ में तो आपको कमेंट कीजिए, आपको हम उसकी बहुत सटीक जानकारी देंगे। मतलब मुश्किल से मुश्किल काम को आसानी के तरीके से कैसे करेंगे वो चीज़ इस चैनल में आपको मिल जाएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो ही सब्सक्राइब कीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं, आप वीडियो देख लीजिए, काम कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपको देखिए मुखिया की लॉगिन में जाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे देखिए एगो जगह दिखेगा लॉगिन के ऑप्शन, उस लॉगिन में आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस लॉगिन में क्लिक करते हैं तो उसके बाद यहाँ देखिए दो नंबर में आपको टच करना है, सिर्फ टच करना है। उसके बाद देखिएगा एगो खुल जाएगा, उसमें तीन नंबर में आपको आना है, थ्री नंबर में आपको आना है। यहाँ पे क्या लिखा है आप देख सकते हैं बढ़िया से, इसमें आपको क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड, लास्ट में तीन नंबर जो है उसी में आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको ऊपर में इस बहुत सारा ये दिया होगा, आप उसमें देखिए, आप उसमें आपको ग्राम पंचायत सेलेक्ट करना है। सबसे ऊपर में जो आपको दिया हुआ है आप यहाँ देख सकते हैं सेलेक्ट योर, यहाँ जो सेलेक्ट करने का जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कीजिए और ग्राम पंचायत में, हाँ बिल्कुल इसमें ग्राम पंचायत ही रहेगा, क्या कि आप पंचायत से कर रहे हैं। सबसे पहले ग्राम पंचायत से ही वेरीफाई होगा, उसके बाद ये डायरेक्ट डीएम के पास चल जाएगा, वो वेरीफाई करेगा, उसके बाद फाइनल। तो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे उसके बाद आईडी पासवर्ड लॉगिन करना है, पहले आईडी देना फिर पासवर्ड देना, उसके बाद कैप्चा फिलअप करना है। जैसे इसमें कैप्चा फिलअप करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे आना है, नीचे साइनिंग के ऑप्शन में क्लिक करना है। अगर आपको पीएम किसान के रिलेटेड कोई भी समस्या है तो आप हमको कमेंट कीजिए, तो उसका सटीक जानकारी हम देंगे। मेरा जिम्मा है वो हम ठीक करके आपको देंगे, कोई भी प्रॉब्लम क्यों ना पीएम किसान में। अब जैसे ही लॉगिन किए तो मुखिया जी के फ़ोन में ओटीपी चला गया होगा। देखिए नंबर मुखिया जी, देखिए फ्रेंड मुखिया जी का जो आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी में ओटीपी जाएगा। मुखिया जी का आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ फिलअप करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको सबमिट में क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सबमिट में क्लिक कीजिएगा, देख लीजिए हम क्लिक कर दिए तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक करना है आपको।
ठीक है ना। एप्लीकेशन डिटेल्स में आपको क्लिक करना है, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं कितना आपके गांव का आदमी, यानी आपके पूरे पंचायत का कितना भी आदमी ऑनलाइन किया, सारा नाम यहाँ पे दिख जाएगा। आप आराम से देख लीजिए कितना आदमी है। देखना दिखा देते हैं आपको कितना आदमी है। कहा कि पूरे पंचायत का फ्रेंड, अगर आपके पंचायत का आदमी कहीं से भी ऑनलाइन करे आपके ही लॉगिन में आएंगे वो। जब तक आप इसको यहाँ से पास नहीं कीजिएगा ये यहाँ से कहीं नहीं जाने वाला। जब तक आप इसको देखिए, अगर एक घर से एक आदमी ने ऑनलाइन किए हैं तो उसको पास कीजिए, जो नियम है। और अगर एक घर से दो तीन आदमी किए हैं तो वो रिजेक्ट होगा। एक ही, एक घर से एक ही आदमी का पास होगा फ्रेंड। अब उसको देखिए, सेटिंग में क्लिक करने के बाद वहाँ पे एक ऑप्शन आया था वेरीफाई का, उसमें क्लिक करना है। जैसे आप उसमें क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये पर्सनल पूरा डिटेल्स उसका दिया गया है, पूरा डिटेल्स देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। अगर ये आपके ग्राम पंचायत में ही आता है तो ही आप पास करेंगे, अन्यथा अगर नहीं आता है तो आप इसको रिजेक्ट करेंगे। पास करने के लिए देखिए फ्रेंड, रिक्वायरमेंट में अगर आप क्लिक करते हैं तो मतलब ये पास है, ठीक है। रिक्वायरमेंट जहाँ क्लिक कीजिएगा मतलब ये पास है, और बाकी कोई चीज़ में क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। बस आप यहाँ आइए वेरीफाई डेट में, वो सब भी क्लिक नहीं हो, वेरीफाई डेट में आइए, वेरीफाई की डेट में क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे अगर आप सेव कर दीजिएगा तो ये वेरीफाई हो जाएगा। अन्यथा अगर आपको कैंसिल करना है तो कैंसिल करने के लिए आप, आपको क्लिक करना होगा, not requirement में क्लिक करना है। Not requirement में अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ दिखा देते हैं आपको, ये देखिए रिक्वायरमेंट अगर करते हैं तो ये आपका पास हो जाएगा आपके थ्रू से, ठीक है, यानी आपके पंचायत के लॉगिन से निकल जाएगा। डेट दे दीजिए और सेव कर दीजिए तो ये आपका पास हो जाएगा। और अगर not requirement में जहाँ क्लिक किए मतलब ये पास नहीं होगा, ठीक है ना फ्रेंड। और यहाँ पे आपको रीज़न दिखाना होगा किस वजह से आप इसको रिजेक्ट कर रहे हैं। बिना वजह से आप रिजेक्ट किसी का नहीं कर सकते हैं। सेम फैमिली है तो सेम फैमिली कर देना होगा, उसके बाद डेट दे देना होगा यहाँ पे। चलिए हम इसको पास कर रहे हैं तो पास करने के लिए हम यहाँ इसका कर देंगे, रिक्वायरमेंट में क्लिक करेंगे, आज का डेट दे देंगे, उसके बाद सेव में क्लिक कर देंगे। थोड़ी टाइम लेगी और उसके बाद ऑटोमेटिक इसका पास हो जाएगा। ये देखिए सक्सेसफुली पास हो चुका है। धन्यवाद मेरा इस वीडियो देखने के लिए। और अगर वीडियो चाहे तो हमको कमेंट कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को।